Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम नेक्स्ट टॉपिक करने जा रहे हैं resident and tax liability chapter का। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है scope of gross total income on the basis of incidence और इंसिडेंस ऑफ टैक्स। अब जब हमने पिछली वीडियोस में जो भी कवर किया है वो हमने ये कवर किया है कि हम रेजिडेंशियल स्टेटस किस तरह से निकाल सकते हैं, किस पर्सन इंडिविजुअल का रेजिडेंशियल स्टेटस क्या होगा, वो अगर रेजिडेंट है तो हम कैसे पता करेंगे, नॉन रेजिडेंट है तो कैसे पता करेंगे। तो हमारे पास जो टॉपिक आता है वो आता है इंसिडेंस ऑफ टैक्स। अब जो इनकम है हम डिफरेंट वेज से इनकम को अर्न करते हैं। अगर मान लीजिए आज मैं यहाँ हूँ तो अगर मैं कहीं आउटसाइड इंडिया जाती हूँ तब मैं अगर वहाँ जाके अलग-अलग तरीके होते हैं इनकम कमाने के, मैं बिजनेस खोल सकती हूँ, मैं अपना प्रोफेशन खोल सकती हूँ, मेरे को इनकम वहाँ पे रिसीव हो रही है। अब कैसे पता चलेगा कि उस इनकम का टैक्स मुझे इंडिया में पे करना पड़ेगा या आउटसाइड इंडिया पे करना पड़ेगा? तो इन सबको चेक करने के लिए इंसिडेंस ऑफ टैक्स को हम पढ़ते हैं। ठीक है, इंसिडेंस ऑफ टैक्स हमें ये बताता है कि हर एक जो डिफरेंट पर्सन है डिफरेंट तरीके से जो इनकम को अर्न कर रहा है उसका रेजिडेंशियल स्टेटस पहले हम चेक करेंगे कि वो रेजिडेंट इन इंडिया है या नॉन रेजिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट है। इन सबको चेक करने के बाद हम ये देखेंगे कि वो इनकम किस तरह से अर्न कर रहा है, उसको इन-, इनकम कहाँ रिसीव हो रही है। ठीक है, इन सबको देखने के बाद हम ये डिसाइड करते हैं कि वो इनकम को, इनकम पर जो टैक्स है वो कहाँ पे करेगा। तो हम इसको बोलते हैं इंसिडेंस ऑफ टैक्स। अब relationship between residential status and incidence of tax. Incidence of tax on a tax payer depends on his residential status and also on place of time of accrual और रिसिप्ट ऑफ इनकम। क्या बोला है? ये बोला है कि जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है, टैक्स पेयर जो है उस पर डिपेंड करता है कि उसका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या है। ठीक है, और ये भी डिपेंड करता है कि आपने टैक्स को कैसे पे करोगे। अगर आपको इनकम जो है कहाँ रिसीव हुई है, किस प्लेस पर रिसीव हुई है, फर्स्ट टाइम आपको कहाँ रिसीव हुई है। मेनली ये ध्यान, बात ध्यान रखनी है कि मान लीजिए मैं सिंगापुर में रहती हूँ, थोड़े टाइम के लिए मैं रहने गई थी, अब मेरे को इनकम वहाँ सिंगापुर में फर्स्ट टाइम रिसीव हुई। अब वो इनकम मैंने कहा कि मैं अपने बैंक में ट्रांसफ़र करा दूंगी, आप मेरे बैंक में ट्रांसफ़र कर दो, मैं वहाँ से रिसीव कर लूँगी। ठीक है, तो ये कौन सी रिसिप्ट हुई? सेकेंड टाइम रिसिप्ट हुई अगर मैं यहाँ पर आके रिसिप्ट करती हूँ। ठीक है, तो जो फर्स्ट टाइम रिसिप्ट होती है उसका ध्यान रखना होता है। उसके बाद <clears throat> incidence of tax in case of resident यानी ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी रेजिडेंट के केस में इंसिडेंस ऑफ टैक्स को कैसे आप कैलकुलेट करते हैं या कैसे वेरीफाई करते हैं।
The total income of any previous year of a person who is resident includes all income कि कौन कौन सी ऐसी इनकम है अगर कोई ऑर्डिनरी रेजिडेंट अर्न करता है और उसका रेजिडेंशियल स्टेटस कौन सा है ऑर्डिनरी रेजिडेंट का, अगर वो इनकम को अर्न कर रहा है तो ऐसी कौन कौन सी इनकम होंगी जिस पर उसको इंडिया में ही टैक्स पे करना होगा। सो, कौन कौन से सोर्सेज हैं उस इनकम के? पहला है is received और deemed to be received in India, कि या तो वो रिसीव करे इंडिया में ही और deemed to be received, deemed to be received यानी ये माना जाएगा कि इंडिया में ही वो रिसीव हो रही हो, ठीक है, इंडिया में ही अर्न कर रहा हो, इंडिया में ही रिसीव कर रहा हो। Second point, accrues or arise or is deemed to be accrue or arise in India whether received anywhere. Accrue हुई है और अराइज हुई है इंडिया में ही, इंडिया में आपकी अक्रू हुई है यानी आपको इंडिया से रिसीव होती, लेकिन आपको रिसीव कहीं पर भी हुई हो, चाहे इंडिया में रिसीव हुई है या आउटसाइड इंडिया रिसीव हुई है, तो भी टैक्स आपको कहाँ पे करना पड़ेगा अगर आप ऑर्डिनरी रेजिडेंट है तो इंडिया में ही, ठीक है। थर्ड पॉइंट बोलता है कि accrues or arise to him outside India during such year, यानी उसके ऊपर आउटसाइड इंडिया अराइज हुई हो तो भी उसको टैक्स इंडिया में ही पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट है incidence of tax in case of not ordinary resident. The total income of any previous year of a person who is not ordinary resident includes all income from whatever source derived with. अगर वो not ordinary resident है प्रीवियस ईयर में तो उसकी इनकम को कैसे आप डिराइव करेंगे कि वो किस तरह से आपको रिसीव हो रही है। अगर इन तीनों तरह से आपको रिसीव हो रही है तो कैसे इन, जो इनकम का जो टैक्स है वो आपको इंडिया में ही पे करना होगा। सो, पहला पॉइंट बोलता है is received और deemed to be received in India whether accrued or arisen anywhere. आपको रिसीव हो इंडिया में ही, चाहे अक्रू कहीं पर भी हो रही हो, तो आपको टैक्स कहाँ पे करना पड़ेगा, इंडिया में ही। अब देखिए, अब डीम टू बी रिसीव्ड का मतलब क्या हुआ कि आपको भी रिसीव तो नहीं हुई है लेकिन आपको रिसीव हो जाएगी, तो हम उसको बोलेंगे डीम टू बी रिसीव्ड, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट बोलता है कि अक्रूज और अराइज और is deemed to be accrue और arise in India whether received anywhere. अब इसका मतलब क्या है कि अक्रू हुई है और अराइज हुई है इंडिया में, चाहे आपको रिसीव कहीं पर भी हुई हो। Accrue or arises outside India from a business controlled in or a profession setup in India. अगर कोई बिजनेस आप कंट्रोल कर रहे हैं इंडिया से ही, लेकिन वो सेटअप है आउटसाइड इंडिया, तो वहाँ से अगर आपको कोई इनकम अक्रू और अराइज हो रही है तो ये माना जाएगा कि आपको टैक्स कहाँ पे करना पड़ेगा, इंडिया में ही, ठीक है। मान लीजिए मेरा जो बिजनेस है वो यूएसए में है, ठीक है, लेकिन पूरा का पूरा जो कंट्रोल है या पार्टली कंट्रोल भी हो मेरे बिजनेस का मेरे हाथ में, तो भी जो भी इनकम मैं वहाँ से अर्न करूँगी वो सारा का सारा उसका टैक्स पे कहाँ करूँगी मैं, इंडिया में ही पे करूँगी, ठीक है।
Next point, third point, incidence of tax in case of non resident. अगर कोई पर्सन नॉन रेजिडेंट है, उसका नॉन रेजिडेंट का स्टेटस है, तब इनका इंसिडेंस ऑफ टैक्स क्या होगा? The total income of any previous year of a person who is non resident include all the income from whatever source derived which. पहला पॉइंट बोला है is received और deemed to be received in India whether accrue और अराइज एनीवेयर। कहीं पर भी अक्रू हुई हो, कहीं पर भी अराइज हुई हो, लेकिन अगर आपको इंडिया में रिसीव हुई है वो इनकम, तो आपको उसका टैक्स जो है कहाँ पर पे करना पड़ेगा? इंडिया में ही। ठीक है, सेकेंड पार्ट बोलता है इसका कि अक्रू और अराइज और is deemed to accrue और arise in India whether received anywhere, कि आपको अक्रू और अराइज जो है वो इंडिया में ही हो रही है, चाहे आपको रिसीव बाहर हुई हो। ठीक है, अक्रू और अराइज इंडिया में हुई, रिसीव्ड बाहर हुई। अब हमारा टर्म बार बार रिसीव्ड आ रहा है, तो रिसीव्ड का मतलब क्या है? The term received means the receipt of income on the first occasion, यानी फर्स्ट टाइम जो भी आपको इनकम रिसीव होगी उसको हम बोलेंगे रिसीव्ड हुई है। ठीक है, the place of its received shall be the place where it is received for the first time and not the place of it received on subsequent remittance. Subsequent remittance का प्लेस नहीं होना चाहिए, नहीं दूसरी बार रिसीव नहीं होनी चाहिए या दूसरी तीसरी बार रिसीव हो रही है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ पर आपको फर्स्ट टाइम रिसीव हुई है तो वही प्लेस रिसीव का माना जाएगा, अनदर कोई भी प्लेस रिसीव का नहीं माना जाएगा। Deemed to be received, deemed to be received means that the income has not been actually received, कि इनकम आपको एक्चुअली में रिसीव नहीं हुई है, बस ये माना जाता है इनकम टैक्स एक्ट के अंडर कि वो आपको रिसीव हो गई होगी, ठीक है, या होगी, इस तरह से माना जाएगा। इट्स इंस्टेंस आर, यानी इसके कुछ एग्जांपल्स हैं। The annual accretion to the account of any employee participating in a recognised provident fund is not actually received, यानी अगर कोई भी एम्प्लॉय जो है रिकॉग्नाइज्ड जो फंड्स होते हैं उनको फंड्स वगैरह मिलते हैं, तो अगर उसमें पार्टिसिपेट करता है, और ये देखो प्रोविडेंट फंड में अगर पार्टिसिपेट हो रहा है एम्प्लॉय का, लेकिन उसको तो वो रिसीव नहीं होता, लेकिन ये माना जाता है कि उसको रिसीव हुआ है during the previous year under the law, law के अंडर। ठीक है, तो ये ऐसी इनकम को हम क्या बोलेंगे? Deem to be received. Taxable portion of the transferred balance of unrecognised provident fund, कि अन, जो आपने अभी तक प्रोविडेंट फंड रिकॉग्नाइज नहीं किया लेकिन उसका टैक्सेबल पोर्शन आपने ट्रांसफर कर दिया उसका बैलेंस, तो हम उसको क्या बोलेंगे? Deem to be received during the previous year. फिर उसके बाद dividend is deemed to be received in the year in which it is declared, but the interim dividend is deemed to be the income of that previous year in which it is unconditionally made available to the shareholder. यानी अगर डिविडेंड जैसे डिक्लेयर हो जाता है, कई बार ये होता है कि जिस टाइम पे वो डिक्लेयर हुआ है वो नहीं मिलता, जैसे अगले टाइम पर मिलेगा, तो हम ये मान के चलेंगे कि ये भी क्या है, एक डीम टू बी रिसीव्ड का सोर्स है। फिर है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, इसको भी हम यही मानते हैं कि आपको जो टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स आपको मिलता है तो हम ये मानेंगे कि ये भी आपको रिसीव हुआ है। ठीक है, deem to be received, actually में रिसीव नहीं हुआ लेकिन रिसीव हो गया।
अक्रू और अराइज, अक्रू और arise means the right to receive the income as against receipt of income. अब हम इतनी देर से अक्रू और अराइज पढ़ रहे थे। अक्रू और अराइज का मतलब क्या है कि आपके पास पूरा का पूरा राइट है उस इनकम को रिसीव करने का। अगर आपको वो इनकम रिसीव नहीं होती है तो आप उसके अगेंस्ट क्या कर सकते हो, केस भी फाइल कर सकते हो। ठीक है, पूरा का पूरा राइट है उस इनकम के ऊपर। डीम टू अक्रू और arise, the word deemed to accrue or arise mean that the income has actually not accrued or arise in India, but it is deemed to accrue or arise in India under the Income Tax Act. यहाँ पे ये बोला गया है कि आपको पूरी की पूरी इनकम ज़रूरी नहीं है कि मिले, ठीक है, लेकिन फिर भी माना जाता है कि आपकी जो है अक्रू और अराइज इंडिया में हुई है, ठीक है। जैसे हमने अभी अक्रू और अराइज में ये पढ़ा था कि आपके पास पूरा राइट है, तो राइट ऐसा है कि आपको बेशक आपकी अक्रू और अराइज इंडिया में ना हुई हो, लेकिन फिर भी ऐसी इनकम्स हैं कुछ जिनको माना जाएगा कि आपके लिए अक्रू और अराइज है। Under section 9 sub section 1 the following incomes are deemed to accrue और अराइज इन इंडिया। कुछ ऐसी इनकम्स हैं जिनको आप मानते हैं कि वो डीम टू अक्रू, कि आपको अक्रू होंगी और अराइज होंगी। तो पहली इनकम का क्या बोला है, पहली इनकम जो है वो है income is deemed to accrue और arise in India if it accrues और अराइज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, चाहे डायरेक्टली अक्रू हो रही हो चाहे इनडायरेक्टली अक्रू हो रही हो इंडिया में, एक्चुअली में तो नहीं होती है, बट ये है कि आप मान के चलते हैं तो वो कौन कौन सी इनकम है, थ्रू और from any business connection in India. आपके पास कोई भी ऐसा बिजनेस का कनेक्शन है इंडिया में, अगर इससे आपको कोई भी इनकम होती है तो ये मानी जाएगी कि ये इनकम जो है डीम टू अक्रू और arise in India. Through और from any property in India, आपके थ्रू या आपके पास कोई ऐसी प्रॉपर्टी है उससे आपका कोई ना कोई रिलेशन है तो ये माना जाएगा कि ये क्या है, डीम टू अक्रू और अराइज। थ्रू और फ्रॉम एनी एसेट और source of income in India, आपके पास कोई एसेट है या ऐसा सोर्स है इनकम का इंडिया में तो भी यही माना जाएगा कि डीम टू अक्रू। डीम का मतलब सिंपली यही होता है कि माना जाता है, ठीक है, कि आपकी जो इनकम है वो अक्रू होगी और अराइज होगी इंडिया में ही। Through the transfer of a capital asset situated in India, इससे भी हो सकता है कि आपने जो है कैपिटल एसेट का ट्रांसफर किया हो जो कि आपके इंडिया में सिचुएटेड है, उससे अगर कोई इनकम रिसीव हुई है तो उसको भी हम अक्रू और अराइज इन इंडिया मान लेंगे। फिर नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि salary earn in India, salary जो है इंडिया में अर्न की गई है और रिसीव्ड आउटसाइड इंडिया हुई है तो भी हम यही मानेंगे कि ये डीम टू अक्रू और अराइज हुई है इंडिया में ही, इंडिया में ही तो अर्न हुई है, तो आपको इसका इन-, इनकम का टैक्स कहाँ पे करना पड़ेगा, इंडिया में ही करना पड़ेगा। Salary payable by the government to a citizen of India for service outside India, अगर कोई पर्सन है, कोई एक ऐसे एम्प्लॉय है जो बाहर गया है सर्विस देने, अ, इंडिया के आउटसाइड, तो जो गवर्नमेंट है उस सिटीज़न को इनकम दे रही है यानी सैलरी पे कर रही है, तो वो जो सैलरी है वो भी यही मानी जाएगी कि आपकी डीम्ड और अक्रू हुई है इंडिया में ही।
Dividend paid by an Indian company outside India. Dividend किसी एक इंडियन कंपनी ने पे किया है आउटसाइड इंडिया, तो ये भी वही माना जाएगा कि डीम और अक्रू हुआ है इंडिया में, डीम टू बी अक्रू और arise in India. Income by way of interest, आपको इनकम कोई रिसीव हुई है लेकिन इंटरेस्ट के वे में, तो उसको भी हम कैसे मानेंगे कि वो भी डीम टू अक्रू और अराइज है इंडिया में ही। अब ये इसका जो पॉइंट है, मैंने एक फ्लो चार्ट सा बना रखा है, उससे ढंग से समझते हैं। देखिए, income by way of interest, interest अगर गवर्नमेंट, इंडियन गवर्नमेंट पे करेगी तो ये माना जाएगा कि अक्रू और अराइज हुआ है इंडिया में। लेकिन अगर इंटरेस्ट जो है वो पे किया जाएगा रेजिडेंट या नॉन रेजिडेंट इन इंडिया, यानी रेजिडेंट को या नॉन रेजिडेंट को, तो क्या माना जाएगा? देखिए इसको दो पार्ट्स में मैंने डिवाइड करा है। अगर आपने मनी जो है बोरो की है, मनी बोरो की है और वो यूज़ हो रही है बिजनेस और प्रोफेशन इन इंडिया, कि आपने बिजनेस और प्रोफेशन खोला है इंडिया में ही, तो उसका जो इंटरेस्ट इनकम है वो अक्रू होगा और अराइज होगा इंडिया में ही। लेकिन अगर वो मनी यूज़ हुई है जो आपने बोरो की है business outside India, outside India के बिजनेस के लिए आपने बिजनेस बाहर इंडिया से बाहर खोला है, तो जो इनकम जो है अक्रू और अराइज होगी आउटसाइड इंडिया। ऐसे ही नेक्स्ट पॉइंट है income by way of royalty. Royalty के वे में अगर आपको कोई इनकम रिसीव होती है, अब रॉयल्टी क्या होता है? रॉयल्टी एक तरीके से आपको एक पेमेंट दी जाती है जो आपने जो कॉपीराइट ले रखा होगा उसके ऊपर, ठीक है। चलिए, interest payable by Indian government, Indian government के द्वारा अगर आपको इंटरेस्ट मिलता है तो अक्रू और अराइज इन इंडिया होगा, और अगर नॉन रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट इन इंडिया है तो फिर हम दोबारा से इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। रॉयल्टी यूज फॉर बिजनेस और प्रोफेशन इन इंडिया, अगर आप जो है उस रॉयल्टी को बिजनेस या प्रोफेशन में यूज़ कर रहे हैं, इंडिया में ही यूज़ कर रहे हैं, तो अक्रू और अराइज होगी इंडिया में ही। लेकिन अगर वो यूज़ हो रही है आउटसाइड इंडिया तो अराइज होगी आउटसाइड इंडिया। फिर नेक्स्ट है point income by way of fees और टेक्निकल सर्विसेज। पहला है income is payable by Indian government, वही बातें हैं, आपने सिर्फ ये ध्यान रखना है कि अगर इंडिया से ही रिलेटेड है तो इंडिया में ही अक्रू और अराइज होगी। अगर रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट के पर्पज से देख रहे हो तो दोनों को डिवाइड कर दोगे। अगर आप सर्विसेज यूटिलाइज कर रहे हो बिजनेस और प्रोफेशन में ही, इंडिया में ही, लेकिन तो अक्रू और अराइज होगी इंडिया में। लेकिन अगर उस सर्विसेज को आप यूटिलाइज कर रहे हो किसी बिजनेस और प्रोफेशन में लेकिन वो आउटसाइड इंडिया है, तो वो आउटसाइड इंडिया ही अक्रू और अराइज होगी, ठीक है। अब जो हमारा नेक्स्ट है वो है टैक्स इंसिडेंस इन ब्रीफ। ये वाला जो है टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक को आपने लर्न करना है। ये जो टेबल मैं अभी आपको कराऊंगी इसको अच्छे से लर्न कर लेना, क्योंकि इसके ऊपर ही जब आगे जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे वो इन्हीं के ऊपर बेस्ड हैं।
अभी तक हमने जितना पढ़ा, ये समझ लीजिए उसका एक छोटा सा रिकैप है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रही हूँ उसको लर्न कर लेना। अगली बार हम लोग इसी के ऊपर ही सारे प्रैक्टिकल जो हैं बेस्ड हैं और इसी को ही हम करेंगे, ठीक है। तो पहला हम यहाँ पर देखते हैं इनकम, और ये O R means ordinary resident, N O R means not ordinary resident, N R means non resident. ये तीनों हमारे रेजिडेंशियल स्टेटस हैं, इनको हमने अलग अलग डिवाइड कर दिया। हमने कहा था कि अगर जो इनकम है, टैक्स इंसिडेंस क्या है कि वो इनकम अलग अलग तरीके से इनकम को हमने अर्न किया, पहली इनकम दूसरी इनकम, इस तरीके से अगर हम इनकम को अर्न करेंगे तो ये जो रेजिडेंशियल पर्पज से जो हमने डिवाइड किए गए हैं पर्सन्स को, तो ये किस तरह से टैक्स पे करेंगे, यही इंडिया में करेंगे या आउटसाइड इंडिया करेंगे, तो हम ये देखते हैं। तो ये शॉर्ट फॉर्म में, एक टेबल फॉर्म में है। तो पहला है income received in India whether accrue or arise anywhere. Income आपको इंडिया में ही रिसीव हुई है, चाहे अक्रू और अराइज कहीं पर भी हुई हो, ठीक है। मान लीजिए मैं इनकम जो है अर्न कर रही थी, मेरी अक्रू और अराइज हो रही थी यूएसए में, लेकिन मेरे को रिसीव हुई इंडिया में, तो मैं जो हूँ, अगर मैं ऑर्डिनरी रेजिडेंट हूँ तो मुझे इंडिया में ही टैक्स पे करना पड़ेगा, अगर मैं नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट हूँ तो मुझे यहीं पे करना पड़ेगा, और नॉन रेजिडेंट हूँ तब भी मुझे इंडिया में ही टैक्स पे करना पड़ेगा। फिर सेकंड पॉइंट ये बोलता है कि income deemed to be received in India, income जो है ये माना जाएगा कि रिसीव हुई है इंडिया में ही, वेदर अक्रू और अराइजन एनीवेयर, चाहे अक्रू और अराइज कहाँ हुई हो, कहीं पर भी हुई हो, उससे मतलब नहीं है कहाँ पर रिसीव हुई होगी, इंडिया में। यहाँ पर आया रिसीव, यहाँ पे आया डीम टू बी रिसीव्ड, बात सेम ही है। तो हम इसको क्या कर देंगे कि ordinary resident, not ordinary resident और नॉन रेजिडेंट, तीनों केस में आपको टैक्स इंडिया में ही पे करना पड़ेगा। फिर थर्ड केस आता है कि इनकम अक्रू और अराइज हुई है इंडिया में, चाहे आपको रिसीव कहीं पर भी हुई हो, ठीक है, अक्रू और अराइज तो इंडिया में ही हुई, तो ये इंडिया में ही हो रही है, तो हम जो है ऑर्डिनरी रेजिडेंट, नॉट ऑर्डिनरी और नॉन रेजिडेंट को सबको ही जो है इंडिया में ही टैक्स पे करना होगा। Income deemed to be accrue, यहाँ पे अक्रू था, यहाँ डीम टू बी अक्रू और अराइज आ गया, तो क्या हो जाएगा, तीनों में ही इनकम को पे करना पड़ेगा, चाहे आपको रिसीव कहीं पर भी हो रही हो। अभी जो चार पॉइंट है इनको ध्यान से देखो, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ इतना बोला है कि अगर रिसीव हुई है इंडिया में या डीम टू बी रिसीव हुई है इंडिया में, कहीं पर भी आपकी अक्रू और अराइज हुई हो, या फिर यहाँ पे ये बोला है, इसका उल्टा बोल दिया इन दोनों पॉइंट में कि अक्रू और अराइज इंडिया में हुई हो, चाहे रिसीव कहीं पर भी हुई हो, ठीक है, डीम टू बी अक्रू और अराइज इन इंडिया, चाहे रिसीव कहीं पर भी हुई हो। तो आपने इन चारों के चारों केस के अंदर सबको बोलना है कि चाहे ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, नॉट ऑर्डिनरी है या नॉन रेजिडेंट है, इन सबको बोलना है कि भैया इंडिया में टैक्स पे करो, ठीक है।
फिर फिफ्थ पॉइंट में बोला है कि इनकम रिसीव्ड और अराइज आउटसाइड इंडिया, अराइज हुई है outside India from a business, उस बिजनेस या प्रोफेशन से जो कि कंट्रोल किया गया है इंडिया में, ठीक है। आपके रिसीव कहाँ हुई? इंडिया के बाहर, लेकिन कंट्रोल कहाँ है बिजनेस का? इंडिया में। तो जो ऑर्डिनरी रेजिडेंट है और नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट है वो कहाँ टैक्स पे करेंगे? इंडिया में, लेकिन नॉन रेजिडेंट इंडिया में टैक्स पे नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि उसका बिजनेस बेशक आपका जो बिजनेस है वो इंडिया के आउटसाइड है, तो आप बाहर ही टैक्स पे करोगे क्योंकि आप तो नॉन रेजिडेंट हैं, चाहे कंट्रोल इंडिया में हो रहा है, ठीक है। फिर बोला है कि इनकम रिसीव्ड और arise outside India from a business और प्रोफेशन कंट्रोल्ड और setup outside India. Outside India ही बिजनेस है, आउटसाइड इंडिया ही कंट्रोल है, आपको रिसीव भी इनकम आउटसाइड इंडिया हुई है, ठीक है। तब क्या करेंगे? सिर्फ एक ऑर्डिनरी रेजिडेंट वाला पर्सन जो होगा वो कहेगा कि चलो मैं इंडिया में टैक्स पे करूंगा, बाकी के दो कहेंगे मैं नहीं करता, ठीक है। फिर आता है इनकम रिसीव्ड और अराइज आउटसाइड इंडिया। इनकम आपको रिसीव और अराइज हुई है आउटसाइड इंडिया में किसी भी सोर्स से, अदर देन बिजनेस और प्रोफेशन, किसी अलग सोर्स से, तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहेगा कि मैं तो करूँगा पे, बाकी के दोनों क्या कहेंगे मैं नहीं करता, ठीक है। इस तरह से मैं आपको इसलिए करा रही हूँ कि आपको यहाँ पर साथ के साथ याद हो जाए, तो आपने बातें ध्यान रखनी है बस, ठीक है। इनकम अक्रू और arise and received outside India, आपको इनकम जो है अक्रू और अराइज हुई है एंड रिसीव भी आउटसाइड इंडिया हुई है, अराइज भी आउटसाइड इंडिया हुई, रिसीव भी आउटसाइड इंडिया हुई इन अर्ली ईयर्स, पिछले सालों में, and remitted to India in the previous year. अच्छा, मैंने जब बोला था कि आपका जो रिसीव्ड होता है वो फर्स्ट टाइम जहाँ पर हो रहा हो तो हम, तब हम उसको रिसीव कहेंगे, आप वापस नहीं लेके आएंगे उस पैसे को, रेमिटेंस नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे ये बोला है कि आप वापस लेकर आ रहे हैं प्रीवियस ईयर में उस पैसे को जो आपने पिछले दो तीन सालों में कमाए ना, वो आप प्रीवियस ईयर में लेकर आ रहे हो, ठीक है। तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहेगा वो वहाँ तो मैं टैक्स पे कर चुका, मैं क्यों करूँगा, जो मैंने इनकम कमाई थी तो मैं तो मैंने टैक्स पे कर दिया, अब मैं वापस ही तो लेके आ रहा हूँ उस इनकम को, तो वो भी नहीं करेगा, बाकी के दो तो वैसे ही मना कर रहे थे, ठीक है। अब मैं आप लोगों को एक छोटा सा रिकैप इसलिए दे रही हूँ कि आप लोगों को साथ ही साथ याद हो जाए, क्योंकि अगर ये याद होगा तभी आप क्वेश्चंस कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं हो पाएंगे क्वेश्चंस। तो पहला केस क्या था कि जो इनकम है वो रिसीव हुई है इंडिया में, ठीक है, चाहे अराइज कहाँ हुई हो, आउटसाइड इंडिया, ठीक है। तो तीनों जो हैं चाहे ऑर्डिनरी हैं, not ordinary हैं या नॉन रेजिडेंट है, वो तीनों कहाँ टैक्स पे करेंगे? इंडिया में ही, ठीक है? दूसरे पे केस में क्या बोला था? Deem to receive in India, चाहे और कहीं पर भी हुई हो तो वो कहते हैं कि तीनों ही पे करेंगे, ठीक है? तीसरा पॉइंट, ये तीन चार पॉइंट तो आसान है, फाइव पॉइंट से लेकर जो एट पॉइंट तक है उनमें थोड़ा सा है। उसमें बोला है अक्रू और अराइज जो है वो इंडिया में हो रही है अब, रिसीव्ड कहीं पर भी हो एनीवेयर, उससे मतलब नहीं है अब, ठीक है? तो तीनों पे कर देंगे। चौथा पॉइंट क्या बोला था कि डीम टू अक्रू हो रही है, बात तो वही है, डीम टू भी अक्रू, अक्रू तो हुई है ना इंडिया में, तो तीनों वही टैक्स पे करेंगे। फिफ्थ पॉइंट देखो, फिफ्थ पॉइंट में क्या बोला था? ये बोला था कि इनकम जो है वो आउटसाइड इंडिया, इंडिया रिसीव होगी और अराइज होगी। कब होगी? जब आपका जो प्रोफेशन है या आपका जो बिजनेस है वो इंडिया में कंट्रोल हो रहा हो, ठीक है, इंडिया से कंट्रोल हो रहा हो। तो ऑर्डिनरी रेजिडेंट कहता है मैं तो दूंगा, not ordinary कहता है मैं भी दे दूंगा, लेकिन नॉन रेजिडेंट कहता है मैं नहीं दूंगा, आउटसाइड इंडिया बिजनेस है तो मैं आउटसाइड ही पे करूंगा, और कंट्रोल तो इंडिया से हो रहा है, तो इंडिया वाले कहेंगे कि हम दोनों तो पे कर देंगे, ठीक है। ये कौन से होते हैं? रेजिडेंट होते हैं, लेकिन बस ये होता है कि इनको हम ऑर्डिनरी मानते हैं, इनको हम not ordinary मानते हैं, दोनों इंडिया वाले राजी हो जाते हैं जी, ठीक है। अब छठे पॉइंट पर जब उसको सिक्स्थ टाइम पर इनकम अर्न हुई तो वो जो है उसको इनकम रिसीव और अर्न अक्रू आउटसाइड इंडिया हुई हुई, ठीक है, और उसका जो कंट्रोल है वो भी आउटसाइड है, बिजनेस का कंट्रोल भी आउटसाइड है, इंडिया में नहीं है। तो ऑर्डिनरी कहता है चलो मैं तो पे कर दूंगा, लेकिन not ordinary और ये कहते हैं मैं नहीं करता, ठीक है। फिर सेवन्थ में क्या बोला? सेवन्थ में बोला कि, अ, जो इनकम है वो आपकी रिसीव और अक्रू हो रही है आउटसाइड इंडिया, इंडिया, लेकिन जो बिजनेस का कंट्रोल, बिजनेस नहीं किसी अदर प्रोफेशन से, फ्रॉम अदर सोर्स। तो ऑर्डिनरी कहता है चलो मैं तो पे कर दूंगा इंडिया में ही टैक्स, लेकिन बाकी के दो मना कर देते हैं मैं नहीं करता, ठीक है। एट में वो पिछले साल की अर्लियर इनकम को वापस लेकर आ रहा है, डेमिटेंट कर रहा है, वापस लेकर आ रहा है इंडिया में, ठीक है। तो कहेगा वो तो मैंने टैक्स पे कर चुका पहले इनकम का, तो अब मैं क्यों करूंगा? तो तीनों में से कोई नहीं करता। कहता वो इनकम का तो मैं कर चुका ना, मैंने तो पहले कमाई थी, बस ये है कि मैं वापस लेकर आ रहा हूँ इंडिया में, मुझे चाहिए वो इनकम, ठीक है, उसका टैक्स तो मैं पहले पे कर चुका हूँ तो मैं क्यों करूँगा? तो वो तीनों मना कर देते हैं। समझ आ गई? I hope कि आपको यहाँ पर कुछ थोड़े पॉइंट एटलीस्ट याद हो गए होंगे, क्योंकि यही पॉइंट्स हैं जो आपके पूरे चैप्टर के जो प्रैक्टिकल्स हैं उनको कवर करेंगी। रेसिडेंशियल स्टेटस तक का तो सबको मेरे को लगता है समझ में आ गया होगा अगर आपने पहली वीडियोस देखी होंगी, अगर नहीं देखी हैं तो वो जाकर ज़रूर देखना, उसमें मैंने आपको इसी तरह से नोट्स भी प्रोवाइड किए हुए हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को कर देना सब्सक्राइब और साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें कि आने वाली न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको टाइम पर मिल जाए। आज हम करेंगे यहीं तक का ही टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो हम करेंगे इसके practical questions. So be ready with learn this. इसको लर्न करना ज़रूरी है, तभी आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन कर पाएंगे, आपको समझ में आएंगे, अदरवाइज समझ में नहीं आएंगे। मैं पहले ही बता दे रही हूँ, बार बार इसी चीज़ को मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेबल है आगे के प्रैक्टिकल्स के लिए, प्रैक्टिकल पार्ट के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.